icici bank के नतीजे आए हैं, मुनाफा साढ़े सत्रह परसेंट बढ़कर आया, दस हजार सात सौ सात करोड़ के आसपास, दस तीन सौ तेईस करोड़ का अनुमान था। ब्याज से आय के आंकड़े में करीब आठ परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है, उन्नीस हजार बानवे करोड़ का ये फिगर है, अठारह हजार नौ सौ बयासी करोड़ का अनुमान था, तो ये भी उम्मीद से बेहतर है। मार्जिन अगर आप ध्यान दें 4.4 परसेंट पर आए हैं। आ, ये इनफैक्ट 4.43 परसेंट पर थे पिछले क्वार्टर में, तो थोड़े से स्टेडी है मार्जिन्स। स्लिपेजेस में आ, स्थिति बेहतर है, पाँच हजार एक सौ उनतालीस करोड़ का आंकड़ा देखने को मिला है। एसेट क्वालिटी में थोड़ा सा सुधार ग्रॉस एनपीए लेवल पर और नेट एनपीए लेवल पर। कंपनी का मैनेजमेंट बेसिकली ये कह रहा है कि यहाँ से रेजिलियंस देखने को मिलेगा और ग्रोथ नजर आएगी। आ, उस लिहाज से कई सारा एक्शन कंपनी अपनी लोन ग्रोथ को लेकर बढ़ाने में लेती हुई दिखाई देगी। क्रेडिट कार्ड बिजनेस को लेकर आजकल थोड़ा सा डर बढ़ने लगा है, जैसे हमने पिछले हफ्ते देखा था कोटक के खिलाफ एक एक्शन लिया था आरबीआई ने, तो इन्होंने कहा है कि क्रेडिट कार्ड का जो ब्रीच इशू हुआ था icici bank के केस में, सारे करेक्टिव एक्शंस लिए गए हैं, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट उभर कर आई है। अब।